नाइट्रोजन के कई ऑक्सो एसिड्स हैं, उसमें से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण औद्योगिक दृष्टि से यदि देखा जाए तो वह नाइट्रिक अम्ल होता है एच एन ओ थ्री। तो नाइट्रोजन के जो मुख्य, अ, मुख्य ऑक्सो एसिड्स हैं उसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे हाइपोनाइट्रस अम्ल H two N two O two, nitrous अम्ल एच एन ओ टू, नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, पर नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ फोर। तो इस प्रकार ये चारों जो ऑक्सो एसिड्स हैं ये नाइट्रोजन के हैं, लेकिन इसमें से सब जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो ऑक्सो एसिड है वो है नाइट्रिक अम्ल। नाइट्रिक अम्ल के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। नाइट्रिक अम्ल औद्योगिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण एक यौगिक है और यह नाइट्रोजन का एक मुख्य ऑक्सो अम्ल होता है। नाइट्रिक अम्ल बनाने के लिए जो क्षार धातुओं के नाइट्रेट होते हैं उसको सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ एक रिटार्ट में लेकर गर्म किया जाता है। जब गर्म करने पर नाइट्रिक अम्ल वाष्प के रूप में परिवर्तित होती है। इस वाष्प को एक ग्राही में एकत्र कर लिया जाता है और ग्राही को ठंडे जल द्वारा ठंडा कर दिया जाता है। तो इस प्रकार जो नाइट्रिक अम्ल का वाष्प है वह द्रव नाइट्रिक अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। लेकिन यहाँ पर यह देखा गया है कि नाइट्रिक अम्ल जो प्राप्त होता है उसमें कई सारी अशुद्धियाँ होती है। नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स हैं उसकी अशुद्धियाँ इसमें रहती हैं। इन अशुद्धियों को दूर करने के लिए पुनः जो नाइट्रिक अम्ल है उसका आसवन कर लिया जाता है और उसमें से फिर कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित की जाती है। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित की जाती है तो इसमें जो प्राप्त अशुद्धियां हैं वो हट जाती हैं। नाइट्रिक अम्ल निर्माण की प्रयोगशाला विधि का जो समीकरण है वो है, जैसे पोटेशियम नाइट्रेट है K N O three plus H two S O four is equal to K H S O four plus H N O three. K H S O four यानी पोटेशियम बाई सल्फेट। नाइट्रिक अम्ल प्राप्त करने की जो व्यापारिक विधि है वह है ओस्टवाल्ड विधि। ओस्टवाल्ड विधि में हम देखेंगे कई सारे कक्ष होते हैं, उसमें उत्प्रेरण कक्ष, ऑक्सीकरण कक्ष, शीतलन पाइप होता है। तो इस प्रकार अलग-अलग पदों से गुजरते हुए नाइट्रिक अम्ल प्राप्त होता है। ओस्टवाल्ड विधि में नाइट्रिक अम्ल प्राप्त करने के लिए अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। तो हैबर विधि से प्राप्त जो शुद्ध और शुष्क अमोनिया है सबसे पहले उत्प्रेरण कक्ष में भेजा जाता है। उत्प्रेरण कक्ष में किस प्रकार से क्रिया होती है देखिए, जो यहाँ उत्प्रेरण कक्ष होता है वह स्टील का बना होता है जिसमें प्लेटिनम की जाली होती है और हैबर विधि से प्राप्त अमोनिया एवं ऑक्सीजन के मिश्रण को उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित किया जाता है। और उत्प्रेरक कक्ष में जो उत्प्रेरक के रूप में लिया गया है प्लेटिनम या फिर रीनियम। यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो 1100 केल्विन टेम्परेचर और प्रेशर 9 बार लिया गया है।
और जो यहाँ 1100 केल्विन टेम्परेचर पर विद्युत धारा प्रवाहित करके इसे गर्म किया जाता है या यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया होती है। तो ये अमोनिया ऑक्सीकृत होता है और नाइट्रिक ऑक्साइड में परिवर्तित होता है। तो यह उत्प्रेरण कक्ष में होने वाला जो रिएक्शन है वो इस प्रकार से होगा। Four N H three plus five O two, यहाँ यह उत्क्रमणीय अभिक्रिया को दर्शाता है। प्लेटिनम यहाँ उत्प्रेरक का कार्य करता है। Four N O plus six H two O, यहाँ पर 1100 केल्विन पर विद्युतीय रूप से इसे गर्म किया जाता है। इस अभिक्रिया में बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगी। और यहाँ पर शीतलक पाइप से जब इस गर्म वाष्प को प्रवाहित किया जाता है तो ये ठंडी होती है और जब ठंडी गैसें ऑक्सीकरण कक्ष में प्रवेश करती हैं तो ऑक्सीकरण कक्ष में नाइट्रिक ऑक्साइड जो है वो ऑक्सीकृत होता है। तो ऑक्सीकरण कक्ष में होने वाला रिएक्शन इस प्रकार होगा, two N O plus O two is equal to two N O two. तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है नाइट्रिक ऑक्साइड के ऑक्सीकरण द्वारा। इस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को अवशोषण कक्ष से नीचे से प्रवाहित किया जाता है और ऊपर से जो टावर लगा हुआ है इससे जल की धारा प्रवाहित की जाती है। तो ये जो NO2 है, जब वह जल से क्रिया करता है तो जल से क्रिया करके वह नाइट्रिक अम्ल में परिवर्तित होता है। तो जो शीतलक पाइप से प्राप्त ठंडी होने के बाद जो NO2 हमें प्राप्त होता है उस NO2 को अवशोषण कक्ष में प्रवाहित करते हैं। अवशोषण कक्ष में ऊपर से टावर के द्वारा जल की धारा या जल की बौछार लगाई जाती है। जब यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जल के साथ क्रिया करता है तो नाइट्रिक अम्ल में परिवर्तित होता है। तो अवशोषण कक्ष में जो अभिक्रिया है वह इस प्रकार है, three N O two plus H two O is equal to two H N O three plus N O. तो यहाँ प्राप्त जो NO है इसका पुनः चक्रण कर लिया जाता है और पुनः चक्रण करके फिर से नाइट्रिक अम्ल प्राप्त कर लिया जाता है। यहाँ जो नाइट्रिक अम्ल प्राप्त हुआ है उसे 68% द्रव्यमान तक सांद्रित कर लेते हैं या फिर जो सल्फ्यूरिक अम्ल है उसके द्वारा निर्जलीकरण करके 98% तक शुद्ध HNO3 की प्राप्ति की जा सकती है। इस प्रकार ओस्टवाल्ड अभिक्रिया में विभिन्न कक्षों से होते हुए नाइट्रिक अम्ल की प्राप्ति होती है। सबसे पहले उत्प्रेरण कक्ष, उत्प्रेरण कक्ष के बाद शीतलक पाइप के द्वारा ऑक्सीकरण कक्ष के बाद अवशोषण कक्ष तक हम पहुंचते हैं। इसके बाद किस प्रकार से अभिक्रिया होती है आप इसे रेखा चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। सधूम नाइट्रिक अम्ल।
सधूम नाइट्रिक अम्ल या फ्यूमिंग नाइट्रिक एसिड का अर्थ होता है कि कंसंट्रेट नाइट्रिक अम्ल में भूरे रंग की जो गैस है NO2 वह भी मिश्रित होती है, तो यहाँ पर यह सधूम नाइट्रिक अम्ल कहलाता है। तो सधूम नाइट्रिक अम्ल यदि है तो इसके लिए सूत्र होगा सांद्र HNO3 plus NO2। Nitric अम्ल रंगहीन द्रव है। नाइट्रिक अम्ल minus forty one point five five degree centigrade पर जम जाता है, यानी लिक्विड जो HNO3 है वह सॉलिड HNO3 में परिवर्तित हो सकता है जब temperature minus forty one point five five degree centigrade होता है। तो चूंकि यह रंगहीन द्रव है लेकिन फिर भी यह प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया करता है। ये प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया जब करते हैं तो NO2 gas उत्पन्न होती है, यह भूरे रंग की होती है। तो जब यह सनलाइट के प्रभाव में आता है नाइट्रिक अम्ल तो यह पीले रंग के द्रव में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के लिए ये four H N O three is equal to four N O two plus two H two O plus O two. तो यहाँ पर जो ये नाइट्रिक अम्ल है वो NO2 में परिवर्तित हो रहा है सनलाइट के प्रेजेंस में, तो इसलिए यह पीले रंग का द्रव बन जाता है। प्रबल अम्ल होता है। नाइट्रिक अम्ल प्रबल अम्ल होता है, इसके लिए 100% ये जो नाइट्रिक अम्ल है इसका वियोजन हो सकता है और ये हाइड्रोनियम आयन में परिवर्तित होता है। तो H N O three plus H two O is equal to H three O plus यानी हाइड्रोनियम आयन प्लस नाइट्रिक। तो इस हाइड्रोनियम आयन के बनने के कारण ही यह प्रबल अम्ल की तरह कार्य करता है। प्रायः देखा गया है कि कॉपर एवं जिंक कंसंट्रेट HCl में नहीं घुलते हैं, लेकिन कॉपर एवं जिंक सांद्र HNO3 या नाइट्रिक अम्ल में घुल जाते हैं। तो जब कॉपर एवं जिंक अलग-अलग नाइट्रिक अम्ल के साथ क्रिया करते हैं तो किस प्रकार से होती है यह क्रिया देखिए। नाइट्रिक अम्ल यह कॉपर के साथ क्रिया करता है तो यहाँ कॉपर नाइट्रेट बनता है और यहाँ भी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और जल प्राप्त होता है। जब यहाँ पर कॉपर का रिएक्शन सांद्र HNO3 से कराते हैं तो Cu plus four H N O three is equal to C U N O three whole twice plus two N O two plus two H two O. इसी प्रकार यदि जिंक की क्रिया HNO3 से होगी तो zinc plus four H N O three, ये भी सांद्र HNO3 है, से बनता है जिंक नाइट्रेट यानी Z N N O three whole twice plus two N O two plus H two O. तो यहाँ पर दोनों में हमने देखा कॉपर नाइट्रेट एवं जिंक नाइट्रेट प्राप्त होता है। इसी प्रकार यह तनु नाइट्रिक अम्ल से भी क्रिया करते हैं। तो तनु नाइट्रिक अम्ल से जब ये क्रिया करेंगे तो जब कॉपर की क्रिया होगी तनु नाइट्रिक अम्ल से तो वो इस प्रकार से होगी three C U plus eight H N O three is equal to three C U N O three whole twice plus two N O plus four H two O. तो जब यहाँ पर तनु नाइट्रिक अम्ल से क्रिया होती है तो नाइट्रिक ऑक्साइड प्राप्त होता है।
और यहाँ कॉपर नाइट्रेट तो बन ही रहा है, लेकिन नाइट्रोजन का एक अन्य ऑक्साइड यहाँ प्राप्त हुआ, नाइट्रिक ऑक्साइड। इसी प्रकार जिंक की क्रिया तनु नाइट्रिक अम्ल से होती है। Zinc plus ten H N O three is equal to four Z N N O three whole twice plus N two O plus five H two O. तो यहाँ पर जो एन टू ओ है यह हंसाने वाली गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड। तो दोनों ही रिएक्शन में हमने देखा कि एक अन्य तरह के नाइट्रोजन के ऑक्साइड प्राप्त हुए, कॉपर के द्वारा नाइट्रिक ऑक्साइड प्राप्त हुआ और जिंक के द्वारा नाइट्रस ऑक्साइड प्राप्त होता है। जबकि सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ जब कॉपर एवं जिंक क्रिया करते हैं तो वहाँ पर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। दोनों ही अभिक्रियाओं में कॉपर नाइट्रेट एवं जिंक नाइट्रेट के अलावा नाइट्रोजन के ऑक्साइड यहाँ पर प्राप्त हुए। अब हम जानेंगे ब्राउन रिंग टेस्ट या भूरा वलय परीक्षण क्या होता है। आप सभी जब प्रयोगशाला में नाइट्रेट का परीक्षण करते हैं तो आप यहाँ पर ब्राउन रिंग टेस्ट अवश्य ही करते होंगे। तो सबसे पहले नाइट्रेट का कोई भी लवण जिसका जलीय विलयन परखनली में लेंगे और उसमें ताज़ा बना हुआ फेरस सल्फेट डालते हैं। इन दोनों अभिक्रिया मिश्रण में परखनली की दीवार के सहारे जब एच टू एस ओ फोर डाला जाता है तो ये पाया गया कि इन दोनों के मिलने के स्थान पर एक भूरे रंग की वलय बन जाती है। तो ये जो भूरे रंग की वलय बनती है इसी को कहते हैं ब्राउन रिंग। ब्राउन रिंग परीक्षण के लिए अभिक्रिया एन ओ थ्री माइनस, चूँकि नाइट्रेट लवण लिया गया है, plus three F E two plus ferrous sulphate ताज़ा बना हुआ है तो फेरस सल्फेट से F E two plus plus four H plus, क्योंकि यहाँ पर एच टू एस ओ फोर यानी अम्लीय माध्यम में रिएक्शन हो रहा है तो यहाँ पर तीनों के रिएक्शन से जो बनता है nitric oxide plus three F E three plus plus two H two O. फिर ये जो F E H two O whole six है और ये एक संकुल के रूप में प्राप्त हुआ, इस पर जब एन ओ की क्रिया होती है तो एक भूरे रंग का वलय बनता है F E H two O whole five N O और होल ब्रैकेट क्लोज करके two plus plus H two O. तो यहाँ पर नाइट्रोसोफेरस सल्फेट का एक भूरे रंग का वलय प्राप्त होता है और इसके द्वारा नाइट्रेट का परीक्षण बहुत आसानी से किया जा सकता है। सांद्र नाइट्रिक अम्ल आयरन, कोबाल्ट, निकिल एवं क्रोमियम से थोड़ी देर तक तो क्रिया करता है, लेकिन थोड़ी देर क्रिया करने के बाद ये देखा गया है कि ये निष्क्रिय हो जाते हैं। इसका कारण है कि इसकी सतह पर एक ऑक्साइड की परत बन जाती है। तो इस ऑक्साइड की परत के बन जाने के कारण ये आगे चलकर फिर नाइट्रिक अम्ल से क्रिया नहीं करते हैं। गोल्ड एवं प्लेटिनम ये नोबल धातु होते हैं। गोल्ड एवं प्लेटिनम ये उत्कृष्ट धातुएँ होती हैं।
ये देखा गया है कि ये केवल HCl या केवल HNO3 में नहीं घुलती हैं। तो जब तीन भाग सांद्र HCl एवं एक भाग नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण बनाकर इसे घोला जाता है गोल्ड एवं प्लेटिनम को, तो यह उसमें घुल जाती हैं। तो इस मिश्रण को एक्वारेजिया कहा जाता है। तो गोल्ड एवं प्लेटिनम इसमें घुलने का कारण जो है वो नवजात क्लोरीन का उत्पन्न होना है। तो उस रिएक्शन को हम जानेंगे। यहाँ पर थ्री एच सी एल यानी एक्वारेजिया में तीन भाग सांद्र HCl का होता है और एक भाग HNO3 का होता है। तो three H C L plus one part इसमें HNO3, इससे बनता है nitrosyl chloride NOCl plus H2O और प्लस टू सी एल। तो ये जो Cl बना है प्लस टू सी एल, तो ये जो Cl बना है यह नवजात Cl होता है। गोल्ड के साथ जब एक्वारेजिया का रिएक्शन होता है तो two A U gold plus three H N O three plus eleven H C L is equal to two H A U C L four plus three N O C L plus six H two O. आप ये देखिए कि NOCl एवं H2O ये कॉमन है। जो हमने नवजात Cl देखा था उस रिएक्शन में भी नाइट्रोसिल क्लोराइड एवं H2O बना ही है। साथ ही साथ यहाँ पर बनता है क्लोरोऑरिक अम्ल HAuCl4। इसी प्रकार प्लेटिनम की क्रिया होगी तो platinum plus two H N O three plus eight H C L is equal to H two P T C L six plus two N O C L plus four H two O. तो यहाँ बनता है क्लोरोप्लेटिनिक अम्ल और दोनों ही रिएक्शन में नाइट्रोसिल क्लोराइड एवं जल अवश्य ही बना है। गोल्ड जब क्रिया करता है एक्वारेजिया से तो क्लोरोऑरिक अम्ल बनेगा और प्लेटिनम जब एक्वारेजिया से क्रिया करता है तो क्लोरोप्लेटिनिक अम्ल बनता है। अधातुएं जब नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करते हैं तो नाइट्रिक अम्ल उसको ऑक्सीकृत कर देते हैं। तो कार्बन का जैसे ऑक्सीकरण होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर का ऑक्सीकरण होने पर सल्फर डाइऑक्साइड, फास्फोरस का ऑक्सीकरण होने पर फास्फोरस ऑक्साइड। तो इस प्रकार से ये ऑक्सीकरण कर सकते हैं। तो कुछ उदाहरण हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि यह ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार करता है तो कौन सा रिएक्शन होगा। तो two H N O three is equal to H two O plus two N O two plus O. तो यहाँ भी नवजात ऑक्सीजन प्राप्त हुआ है और इसी नवजात ऑक्सीजन के कारण जितने भी अधातुएं हैं उसका ऑक्सीकरण होता है। तो सबसे पहला उदाहरण है कार्बन। तो कार्बन नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और जो H2O और NO2 है, ये देखिए ऊपर वाले रिएक्शन में भी ये दोनों चीज़ें हैं। तो ये दोनों चीज़ें सभी रिएक्शन में जो कॉमन ऑक्सीकारक के लिए जो रिएक्शन हमने पढ़ा जिसमें H2O और NO2 बना ही है, वो सभी रिएक्शन में कॉमन होगा।
तो C plus four H N O three is equal to C O two plus two H two O plus four N O two. दूसरा है फॉस्फोरस। तो फॉस्फोरस टेट्राएटॉमिक होता है तो पी फोर फॉर्म में लिया गया है। P four plus twenty H N O three is equal to four H three P O four orthophosphoric अम्ल plus twenty N O two plus four H two O. अगला है iodine I two plus ten H N O three is equal to two H I O three यानी आयोडिक अम्ल plus four H two O plus ten N O two. Sulphur S eight form में होता है तो S eight plus forty eight H N O three is equal to eight H two S O four plus forty eight N O two plus twelve H two O. तो ये सभी रिएक्शन में आप देख रहे हैं कि जो एन ओ टू का बनना है और एच टू ओ का बनना है वह कॉमन है, और जिस अधातु का ऑक्सीकरण हो रहा है नाइट्रिक अम्ल के द्वारा वहाँ पर ही ऑक्सीकृत होने वाले जो पदार्थ हैं वह अलग-अलग हैं। तो इस प्रकार हम आसानी से याद कर सकते हैं नाइट्रिक अम्ल के द्वारा अधातुओं का ऑक्सीकरण। नाइट्रिक अम्ल के बहुत सारे उपयोग हैं। यह औद्योगिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण एक यौगिक होता है। विस्फोटकों के निर्माण में जैसे पिक्रिक अम्ल, नाइट्रोग्लिसरीन या फिर ट्राइनाइट्रोटोल्वीन, तो ये सभी विस्फोटकों के निर्माण में भी उपयोगी होता है। विभिन्न प्रकार के पदार्थों के ऑक्सीकरण करने में या ऑक्सीकारक के रूप में, में नाइट्रेटिंग एजेंट के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग चांदी एवं सोने के शुद्धिकरण में भी किया जाता है। स्टेनलेस स्टील के अम्ल उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। धातुओं पर चित्रकारी करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और रॉकेट ईंधन में ऑक्सीकारक के रूप में भी यह बहुत महत्वपूर्ण यौगिक के रूप में कार्य करता है। नाइट्रिक अम्ल की संरचना। नाइट्रिक अम्ल की जो संरचना है वो गैसीय रूप में यहाँ समतलीय इसका जो स्ट्रक्चर है वो होता है। इसमें कुछ बॉन्ड एंगल और जो बॉन्ड लेंथ है उसके बारे में हम जानेंगे। यहाँ नाइट्रिक अम्ल में H O N O O, H और ओ के बीच जो बॉन्ड लेंथ है वो छियानवे पिकोमीटर है। यहाँ जो बॉन्ड एंगल है वो है 102 डिग्री। ओ और एन के बीच का जो बॉन्ड लेंथ है 140.6 पिकोमीटर। एन और ओ के बीच जो बॉन्ड लेंथ है 121 पिकोमीटर। ओ एन ओ के बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो है 130 डिग्री। तो इस प्रकार यह गैसीय अवस्था में है और समतली संरचना को दर्शाता है। अब हम फास्फोरस के कुछ अपरूपों के बारे में जानेंगे। फास्फोरस के मुख्य जो अपरूप हैं सफ़ेद फास्फोरस, लाल फास्फोरस एवं काला फास्फोरस। तो सबसे पहले हम जानेंगे सफ़ेद फास्फोरस। सफ़ेद फास्फोरस नरम होता है, मोमी होता है यानी वैक्सी होता है और पारभासी होता है। सफ़ेद फास्फोरस अत्यंत क्रियाशील होते हैं और यहाँ यह जल में अविलेय होते हैं।
लेकिन कार्बन टेट्राक्लोराइड एवं कार्बन डाइसल्फाइड में ये विलेय होते हैं। अत्यंत विषैले भी होते हैं और क्रियाशील होते हैं। अंधेरे में ये दीप्ति यानी अंधेरे में ये स्वयं ही जल उठते हैं। अक्रिय वायुमंडल में उबलते NaOH में घुलकर ये फॉस्फीन भी देते हैं। तो जब ये फॉस्फीन देते हैं तो वो रिएक्शन है P4 यानी सफ़ेद फास्फोरस के रूप में यहाँ P4 plus three NaOH plus three H two O is equal to P H three plus three N A H two P O two यानी सोडियम हाइपोफॉस्फाइट प्राप्त होता है। और ये जो सफ़ेद फास्फोरस है ये बहुत ज़्यादा क्रियाशील होता है और वायु में तेज़ी से क्रिया कर लेता है। जब ये वायु में बहुत तेज़ी से क्रिया करता है तो सफ़ेद धूम्र उत्पन्न होती है और जब ये वायु के साथ क्रिया करता है तो रिएक्शन होगा P four plus five O two is equal to P four O ten. तो इतना अधिक क्रियाशील होता है, इस वजह से इसे जल में रखा जाता है। P4 चतुष्फल की संरचना दर्शाता है। इसमें प्रत्येक जो P है वो अन्य तीन P से जुड़ा होता है। तो देखा जाए तो इसमें जो संरचना है या इसमें जो बंध कोण का मान है वो 90 अंश का होना चाहिए, लेकिन यह एक तनाव युक्त अणु होता है तो इसमें जो बंध कोण है वो 60 डिग्री का होता है। P4 बहुत ही तनाव युक्त एक अणु है, इस कारण ये बहुत अधिक क्रियाशील होते हैं। सफ़ेद फास्फोरस मंद ऑक्सीकरण करता है। मंद ऑक्सीकरण करने के बाद इसमें स्फुरदीप्ति या केमिल्यूसेंस डेवलप होता है। तो इसका जो रिएक्शन है P four plus five O two is equal to two P two O five यानी फास्फोरस पेंटाऑक्साइड के रूप में ये ऑक्सीकृत होता है और चमक उत्पन्न होती है। इसमें स्फुरदीप्ति का गुण पाया जाता है। अब हम जानेंगे लाल फास्फोरस। लाल फास्फोरस कम क्रियाशील होते हैं और कम विषैले होते हैं। जल, कार्बन डाइसल्फाइड एवं कार्बन टेट्राक्लोराइड में ये अविलेय होते हैं और ये स्फुरदीप्ति उत्पन्न नहीं कर पाते हैं। लाल फास्फोरस गंधहीन होता है और विषैला नहीं होता है, लोहे जैसा धूसर होता है। सफ़ेद फास्फोरस को ही जब बहुत अधिक देर तक गर्म कर लिया जाता है तो वह लाल फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है। तो सफ़ेद फास्फोरस को जब अक्रिय वातावरण में 573 केल्विन टेम्परेचर पर कई दिनों तक जब गर्म किया जाता है तो लाल फास्फोरस प्राप्त होता है। ये NaOH में अविलेय होते हैं, लेकिन अल्कोहली जो KOH होते हैं उसमें घुलनशील होते हैं। लाल फास्फोरस की जो संरचना होती है वो देखा गया है कि यह बेसिक रूप से P4 यानी सफ़ेद फास्फोरस का ही जो P4 molecule है वही लंबे चेन के रूप में जुड़ा होता है। ये पॉलीमेरिक ठोस अवस्था में होते हैं। तो P4 के कई सारे अणु एक रेखीय संरचना बनाते हुए एक पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसमें प्रत्येक P4 के अणु आपस में एकल सहसंयोजक बंध द्वारा जुड़े होते हैं। तो ये कम क्रियाशील होते हैं, इसलिए इसे जल में रखना आवश्यक नहीं होता है। लाल फास्फोरस जब 400 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो यह फास्फोरस पेंटाऑक्साइड में परिवर्तित होता है, लेकिन ये स्फुर दीप्ति उत्पन्न नहीं करता है और ये अज्वलनशील होते हैं और सामान्य अवस्था में ये स्थायी होते हैं। काला फास्फोरस भी दो रूपों में पाया जाता है, एक अल्फा काला फास्फोरस और एक होता है बीटा काला फास्फोरस। तो दोनों को बनाने की विधि अलग होती है और दोनों के कुछ गुण भी अलग-अलग होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे सफ़ेद फास्फोरस को बहुत अधिक तापमान पर और अधिक प्रेशर डालकर जब एक बंद नली में गर्म किया जाता है तो यह बीटा काला फास्फोरस में परिवर्तित होता है और ये वायु में ज्वलनशील नहीं होते हैं। अल्फा काला फास्फोरस प्राप्त करने के लिए लाल फास्फोरस को जब 803 केल्विन टेम्परेचर और उच्च दाब पर इसे गर्म किया जाता है तो अल्फा काला फास्फोरस प्राप्त होता है। इसकी जो संरचना है वह एक नताक्ष होती है या फिर त्रिसमनताक्ष होती है और ये अपारदर्शी होते हैं। जो बीटा काला फास्फोरस होता है यह शीट फॉर्म में होता है, एक परतीय संरचना होती है, लेकिन इसमें भी कुछ डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं जो इसे विद्युत के सुचालक या उष्मा के सुचालक बनाते हैं। जो अल्फा काला फास्फोरस होता है वह विद्युत का कुचालक होता है। फास्फोरस के उपयोग। सफ़ेद फास्फोरस का उपयोग दियासलाई उद्योग में किया जाता था, लेकिन यह अत्यंत विषैला होने के कारण अब लाल फास्फोरस के जो ट्राइसल्फाइड होते हैं उसका प्रयोग दियासलाई उद्योग में किया जाता है। फास्फोरस, कॉपर, टिन के विभिन्न जो मिश्र धातु हैं उसके निर्माण में भी सहायक होते हैं। सफ़ेद फास्फोरस का प्रयोग चूहे मारने की दवाई में किया जाता है। हाइपोफॉस्फाइट का प्रयोग औषधि निर्माण में होता है और फास्फोरस के बहुत सारे जो क्लोराइड होते हैं ये यौगिक रासायनिक उद्योगों में प्रयोग किए जाते हैं।